शिवपुरी के अनुसूचित जाति सीनियर बालक छात्रावास करौंदी ठाकुरपुरा के छात्र मंगलवार को टिफिन में पास्ता भरकर उसकी क्वालिटी की जांच के लिए कलेक्टर कार्यालय पहुंचे, जहां छात्रावास में अव्यवस्थाओं सहित सही तरीके से भोजन मुहैया न कराने की शिकायत दर्ज कराई गई। कलेक्टर से शिकायत करने पहुंचे रविंद्र जाटव ने बताया कि आज उन्हें नाश्ते में जो पास्ता दिया गया था उसकी गुणवत्ता की शिकायत करने वह कलेक्टर कार्यालय पहुंचे हैं। हर रोज उन्हें इसी तरीके से घटिया किस्म का नाश्ता और खाना दिया जाता है, जिससे वह परेशान हो चुके हैं। छात्रावास के छात्रों ने बताया कि उन्हें मेन्यू के चार्ट के अनुसार भोजन उपलब्ध नहीं कराया जाता है। खाने में सब्जी की क्वालिटी बहुत ही घटिया किस्म की रहती है। इतना ही नहीं, छात्रावास प्रबंधन ने उन्हें दो साल पुरानी रखी हुई मैगी भी काफी दिनों तक खिलाई, जिसकी एक्सपायरी डेट भी निकल चुकी थी। अब तक नाश्ते में उन्हें मैगी, पोहा, पास्ता, खिचड़ी ही दी जाती है, जिसकी क्वालिटी भी बेहद ही खराब होती है। छात्रों ने बताया, खाना बनाने वाले रसोइया और अधीक्षक अपने लिए अलग से भोजन तैयार करते हैं। शिकायत करने पर कई बार हॉस्टल अधीक्षक भविष्य खराब करने की धमकी भी दे चुके हैं। आपको बता दें कि छात्रावास के सभी पच्चीस बच्चे अकेले सोते हैं। रात के समय डर भी लगता है। छात्रावास में अव्यवस्थाओं का अंबार लगा हुआ है। इसकी शिकायत करने पर उन्हें धमकियां दी जाती हैं। इसलिए छात्रावास के सभी छात्र एकत्रित होकर अब कलेक्टर से इसकी शिकायत करने पहुंचे हैं।
समस्या है सर, खाना की समस्या है सर, नास्ता की समस्या है सर। और सर सर जी करौंदी का हॉस्टल है, सीनियर बालक छात्रावास करौंदी।
कहाँ का हॉस्टल है? क्या क्या समस्या आ रही है?
सर उसमें लेटरिन वगैरह साफ नहीं होती है सर।
और
सर खाना भी ठीक से नहीं मिलता है और सर खाना नहीं मिलता है, नाश्ता भी नहीं मिलता है सर।
हम्म
सर हम वो सर हमारे साथ कोई भी नहीं रहता है वहाँ पर, ना सर रहते हैं ना कुछ चौकीदार रहता है सर।
हम्म।
और सर गेहूँ में सर चावल मिला के सर खाना बनता है सर।